Hello everyone, welcome to the Line Concept. हमने आपसे पिछले वाले लेक्चर में स्टूडेंट्स बात कर ली थी एक्सप्लिसिट फंक्शन और implicit function क्या होते हैं, स्पष्ट और अस्पष्ट फलनों के बारे में हमने बात की थी। इसके अलावा स्टूडेंट्स हमने implicit function का differentiation कैसे करते हैं यह मेथड भी फाइव क्वेश्चंस के माध्यम से सीखा था। और उम्मीद करता हूं स्टूडेंट्स जो क्वेश्चंस मैंने आपको पिछले वाले लेक्चर में दिए थे आपने उनकी प्रैक्टिस करी होगी और आपने उनसे सीखा होगा कि किस तरह से implicit function का differentiation करना है। तो आज के इस लेक्चर में स्टूडेंट्स हम आपसे बात करना चाहते हैं कि जो पिछले वाले लेक्चर में आपको मैंने क्वेश्चंस दिए थे उनका सॉल्यूशन किस तरह से होगा। अगर आपका डाउट है उन वाले क्वेश्चंस के अंदर तो आज का लेक्चर आपके लिए बहुत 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 कारगर साबित हो सकता है, और अगर उन क्वेश्चंस के अंदर आपको डाउट नहीं है तो ये वाला लेक्चर आप लीव भी कर सकते हैं। पिछले वाले लेक्चर के सारे क्वेश्चंस मैं आपके सामने डिस्कस करने जा रहा हूं, तो बिना कोई टाइम वेस्ट करे स्टूडेंट्स हम स्टार्ट करते हैं। यस तो एवरीवन हम देखने जा रहे हैं सॉल्यूशंस, और मैं आपको बता दूं कि सब कुछ सॉल्व करने की बजाय, क्योंकि मैंने आपको पिछले लेक्चर में सिखाया था कि कैसे सॉल्व करते हैं, तो मुझे लगता है कि अगर आपको सॉल्यूशंस डायरेक्टली दिखाकर समझा दिया जाए तो भी आप आसानी से समझ जाएंगे। तो चलिए स्टूडेंट्स हम देखते हैं सॉल्यूशंस। देखिए तो देखिए स्टूडेंट्स ये हमारा पहला क्वेश्चन है जो मैंने आपको दिया था। देखिए किस तरह से हमने इसका differentiation किया है स्टूडेंट्स, देखिएगा। सबसे पहले differentiating both side with respect to x, दोनों तरफ y के सापेक्ष अवकलन करने पर इधर भी d बाई डी एक्स लिख दिया और इस साइड भी d बाई डी एक्स लिख दिया है स्टूडेंट्स। फिर अलग अलग लिख दिया, पहले रूट एक्स का differentiation और differentiation of root y is equal to d by d x of a. अब करना स्टार्ट कर रहे हैं इस लाइन के अंदर, देखिए रूट एक्स का हो जाएगा one upon two root x, और रूट वाई का मैंने करना सिखाया था। पहले इसको एक्स मान लो, जैसे ही इसको एक्स अज्यूम करूंगा तो रूट एक्स का क्या होता है स्टूडेंट्स, रूट एक्स का होता है one upon two root x, यही तो होता है। इसको रूट एक्स अज्यूम करूंगा तो ये बन जाएगा one upon two root y. अब वाई का कर दो d y by d x is equal to, ये क्योंकि ए कॉन्स्टेंट था इसलिए d by d x zero हो गया स्टूडेंट। मुझे d y by d x का वैल्यू निकालना है तो इसको ले जाओ आप उस तरफ, तो माइनस का हो जाएगा जाके, तो ये वाली टर्म इधर बच जाएगी। अब d y by d x को अलग कर लो, ये डिवाइड में है तो इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा स्टूडेंट्स, ठीक है। टू से टू कट जाएगा, ऊपर की तरफ बचेगा रूट वाई, नीचे की तरफ आएगा रूट एक्स। दोनों को मैं एक ही रूट में रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, रूट वाई अपॉन एक्स, ठीक है, माइनस का आएगा। तो this is our required answer. आप आंसर मैच करते हुए चलना, हम आंसर वही ले रहे हैं जो मैंने आपको लिखवाए थे पिछले लेक्चर में। चलिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
ठीक है, ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था। Tan x plus y plus tan x minus y equal to four. देखिए differentiating both side with respect to x, x के सापेक्ष दोनों तरफ अवकलन करने पर d by d x of this plus this term bracket बंद is equal to d by d x of four. फिर अलग अलग कर लूंगा इसका इसके साथ और फिर इसका इसके साथ में। देखिए अलग अलग कर लिया, equal to d by d x of four. ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखिए हम करेंगे टेन का। टेन का होता है सेक स्क्वायर एक्स, तो सेक स्क्वायर टेन का थीटा क्या है, एक्स प्लस वाई, तो यहाँ आ जाएगा एक्स प्लस वाई। फिर बनाइए आप ब्रैकेट। अब हमने टेन का कर दिया, अब इसके थीटा का भी करेंगे। एक्स का हो गया वन प्लस लगाया और वाई का हो गया d y by d x. ठीक है स्टूडेंट्स, प्लस अब देखिए टेन एक्स माइनस वाई का करेंगे तो हो जाएगा sec square x minus y, फिर हम लगाएंगे ब्रैकेट और फिर टेन के थीटा एक्स माइनस वाई का भी करेंगे। एक्स का हो गया वन माइनस लगाया और वाई का हो गया students d y by d x equal to, क्योंकि फोर क्या था कांस्टेंट, इसलिए इसका जीरो हो गया। ठीक है एवरीवन, नेक्स्ट स्टेप देखिए ये वाली सेक स्क्वायर, इस ये वाली देखिए पहले पहले वाली sec square x plus y को पहले इससे मल्टीप्लाई करोगे और फिर इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे, तो वन से मल्टीप्लाई करूंगा तो एज it is term आ जाएगी, और जब इसको इस वाली टर्म से मल्टीप्लाई करूंगा तो d y by d x dot sec square x plus y, ये वाली टर्म ये देखिए यहाँ पे, प्लस ये वाला sec square x minus y को वन से मल्टीप्लाई किया, ये आ गया, और फिर इसको हमने d y by d x से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये टर्म आ गया। अब हमें फाइंड क्या करना है students, d y by d x find करना है हमें। तो क्या करेंगे, d y by d x वाले जो दोनों टर्म्स हैं उन दोनों टर्म्स को एक साथ लिखो स्टूडेंट्स आप। देखिए ये वाली टर्म यहाँ लिख दी है और ये वाली टर्म यहाँ लिख दी है। ठीक है, बाकी कौन कौन सी टर्म बची, एक तो ये वाली बची और एक ये वाली बची, इन दोनों को अलग लिख दिया इक्वल टू जीरो। अब इन दोनों में से तो d y by d x common ले लिया स्टूडेंट्स, देखिए यहाँ पे, और जो बाकी बची हुई थी इनको उस तरफ भेज दिया। ठीक है, इक्वल टू के राइट हैंड साइड में। देखिए यहाँ पर आ गई, ये माइनस की हो गई इधर आकर, ये भी इधर आकर माइनस की हो गई। अब देखिए स्टूडेंट्स ये d y by d x निकालना है हमको, तो, तो देखिए d y by d x को यहीं रोक लो, ये वाली जो टर्म है पूरी पूरी ये इससे मल्टीप्लाई हो रही है, तो ये इस वाले के डिनोमिनेटर में नीचे चली जाएगी ना स्टूडेंट्स यहाँ पर, तो यस इस पूरी की पूरी टर्म को इस वाली को इसके नीचे भेज दिया। तो देखिए students minus sec square x plus y ये वाली टर्म एज it is यहाँ रही और इसके नीचे की तरफ ये वाली टर्म आ गई, देखिए आ गई स्टूडेंट्स। अगर आप ऊपर से माइनस कॉमन ले लेते हैं और नीचे से भी माइनस कॉमन लेकर काट देते हैं तो जो आपको रिक्वायर्ड आंसर है, जो मैंने आपको पिछले वाले लेक्चर में बताया था आंसर, सेम आंसर मैच हो जाएगा स्टूडेंट्स। तो आप यहाँ पर भी इसको छोड़ सकते हैं और एक स्टेप आगे करना चाहें तो भी कर सकते हैं। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा।
तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर थ्री है x root y plus y root x equal to one. Same line अब तो याद हो गई होगी, differentiation with respect to x both side करेंगे। देखिए एवरीवन, इस तरफ डी बाई डी एक्स लिख दिया, ये पूरी की पूरी टर्म लिख दी, ये देखिए इक्वल टू और वन लिख दिया यहाँ पे डी बाई डी एक्स। उसके बाद क्या किया है स्टूडेंट्स कि इसका अलग differentiation फिर इसका differentiation, तो दोनों के साथ में डी बाई डी एक्स को लिख दिया हमने equal to d by d x of one. समझ में आ रहा है स्टूडेंट्स? अब देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ देखिए ये वाला जो फंक्शन है इसमें एक्स रूट वाई, मतलब पहला फंक्शन तो आपका एक्स है, दूसरा फंक्शन आपका रूट वाई है, तो you into we का हमें यहाँ पर फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। एक्स को छोड़ा, रूट वाई का differentiation किया, प्लस लगाया, रूट वाई को छोड़ा और एक्स का differentiation किया, ठीक है। ये वाला प्लस ये लगा दिया मैंने डार्क करके, और यहाँ देखिए दो फंक्शन है वाई रूट एक्स, तो वाई को छोड़ा रूट एक्स का किया, प्लस रूट एक्स को छोड़ा वाई का किया स्टूडेंट्स, और इक्वल टू में क्योंकि वन हमारा कांस्टेंट था तो ये क्या हो गया, जीरो हो गया टर्म। यहाँ देखिए अब students, x as it is रहा, रूट वाई का क्या करेंगे, one upon two root y, same x की तरह मान के one upon two root y और वाई का कर देंगे d y by d x plus root y as it is, x का differentiation होता है वन लिख दिया, ये वाला प्लस ये रहा, वाई की जगह वाई रहा, और रूट एक्स का differentiation करेंगे students one upon two root x plus root x as it is और वाई का करेंगे d y by d x equal to zero students. क्योंकि हमें पता है कि इस वाली टर्म में भी d y by d x आ रहा है और इस वाली टर्म में भी d y by d x आ रहा है, तो दोनों टर्म को एक साथ लिख लो स्टूडेंट्स, और जो बाकी टर्म बची हुई है इनको उस साइड भेज दो, इक्वल टू के उस साइड। तो देखिए इक्वल टू के उस साइड भेजा, माइनस का रूट वाई और माइनस का y upon two root x, ठीक है स्टूडेंट्स, ये देखिए यहाँ पर, और जो इन दोनों टर्म्स को एक साथ लिखा था तो इसमें से हमने d y by d x को कॉमन ले लिया है स्टूडेंट्स। अब हमें d y by d x की वैल्यू निकालनी है, तो d y by d x को अकेला कर दो और ये वाली जो टर्म है इसको आप इसके डिनोमिनेटर में भेज दो नीचे की तरफ। देखो ध्यान से, अब से हमारी कैलकुलेशन स्टार्ट होती है बहुत अच्छी वाली। इस पूरी टर्म के डिनोमिनेटर में ये वाली टर्म आ जाएगी, देखिए ये वाली इसके नीचे आ जाएगी, देखिए आ गई। अब देखिए किस तरह से सॉल्व किया है स्टूडेंट्स, यहां लगाइए वन और यहां भी लगाइए वन, ऊपर की तरफ आप लीजिए एलसीएम, क्या आएगा देखिए ये आ रखा टू रूट एक्स, वन का डिवाइड कीजिए इसमें कितने टाइम्स जाएगा टू रूट एक्स टाइम, और टू रूट एक्स को डिवाइड कर दीजिए रूट वाई से, तो माइनस का टू रूट एक्स और रूट में ही वाई माइनस इसका टू रूट एक्स में डिवाइड करेंगे वन टाइम्स जाएगा और वन को मल्टीप्लाई कर दीजिए वाई से, तो एज it is Y आ जाएगा, ठीक है। ये इक्वल नहीं है, माइनस वाई है स्टूडेंट, समझे।
नीचे की तरफ भी same to same two root y और वन का एलसीएम आएगा two root y, two root y का टू रूट वाई में डिवाइड करेंगे वन टाइम जाएगा तो एक्स एज इट इज आ जाएगा, one multiply by x, x आ गया, प्लस की जगह प्लस वन का देंगे टू रूट वाई में कितनी बार जाएगा, टू रूट वाई टाइम्स जाएगा, और टू रूट वाई को मल्टीप्लाई कर दीजिए रूट एक्स से। ये तो आपको सॉल्व करना आना चाहिए स्टूडेंट्स, ये आपके तीसरी क्लास या पांचवी क्लास की चीज़ है, ठीक है। अगर आपको नहीं आ रहा है समझ में तो आप मुझे टेलीग्राम पे एक मैसेज कर दीजिएगा, इसके लिए अलग से वीडियो बना देंगे। कुछ भी नहीं है, सिंपल सा है, एलसीएम लेके काम किया है स्टूडेंट्स। अब देखिए आप क्या किया है कि अब नीचे वाली टर्म पलट जाएगी ऐसे ऊपर जाके, तो ऊपर वाली टर्म माइनस का two root x y as it is minus y as it is upon two root x multiply two root y चला जाएगा ऊपर, नीचे की तरफ आ जाएगा x plus two root x y, ठीक है स्टूडेंट्स। अब ध्यान से देखिए टू से टू कैंसिल हो गया स्टूडेंट्स, और क्या बचा है स्टूडेंट्स, ध्यान से देखिएगा अब रूट एक्स रूट वाई, इनको मैं अलग अलग लिख सकता हूं क्या स्टूडेंट्स इस टाइप से। देखिए माइनस ये वाला ये रहा माइनस, इस टर्म में से माइनस को हमने कॉमन ले लिया यहाँ पर, देखिए ब्रैकेट के अंदर टू एज इट इज है और रूट में एक्स वाई जो है इसको अलग अलग लिख सकता हूँ रूट एक्स रूट वाई, क्योंकि माइनस कॉमन आ गया था बाहर की तरफ तो प्लस बच जाएगा, और वाई को मैं लिख सकता हूँ root y multiply by root y. आपको एक चीज पता होगी स्टूडेंट्स कि किसी भी टर्म को आप दो बार रूट की फॉर्म में मल्टीप्लाई में लिख सकते हो, तो सेम काम किया है, वाई को root x multiply by root x की फॉर्म में लिख दिया है यहाँ पे, और यहाँ क्या है स्टूडेंट्स रूट वाई ये वाला एज इट इज मल्टीप्लाई में लिख दिया। अपॉन में देखिए स्टूडेंट्स रूट वाई है ये लिख दिया, और ब्रैकेट लगा के लिख दिया स्टूडेंट्स एक्स को root x multiply root x plus two root में एक्स और रूट में वाई। समझे स्टूडेंट्स। अब देखिए अब मैं क्या कर रहा हूं स्टूडेंट्स, नेक्स्ट वाले स्टेप के अंदर इस रूट वाई को मैंने लिख दिया आगे की तरफ, ठीक है एवरीवन। और या फिर ऐसे मत समझो, आप इसको समझो स्टूडेंट्स कि इस रूट वाई को तो यहां रहने दो एज इट इज, मैंने ऊपर वाली इस वाली टर्म के अंदर से रूट वाई कॉमन ले लिया बाहर की तरफ, तो जब ये रूट वाई फर्स्ट टर्म में से कॉमन आएगा तो यहाँ बचेगा सिर्फ टू रूट एक्स, यहाँ से रूट वाई कॉमन आएगा तो सिर्फ रूट वाई बचेगा स्टूडेंट्स। सेम टू सेम नीचे की तरफ भी मैंने क्या किया, रूट एक्स कॉमन ले लिया पूरे में से, तो जब रूट एक्स बाहर आएगा तो यहाँ बचेगा सिर्फ रूट एक्स, यहाँ से रूट एक्स कॉमन आ गया तो यहाँ बचेगा टू रूट वाई, ठीक है स्टूडेंट्स। रूट वाई इस रूट वाई से मल्टीप्लाई होके हो जाएगा सिर्फ वाई और minus as it is, root x इस रूट एक्स से मल्टीप्लाई होके हो जाएगा एक्स, बाकी ये टर्म एज इट इज रहेगी two root x plus root y, ये वाली टर्म भी एज इट इज रहेगी root x plus two root y. समझे स्टूडेंट्स। तो this is our required answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन बड़ा ही अच्छा है। क्या करना है, देखिए क्वेश्चन को देखते ही दो तरीके से कर सकते हो, या तो आप इसका स्क्वायर ओपन कर दो, उसके बाद में डिफ्रेंशिएटिंग कर दो, या फिर अगर आपको फॉर्मूला पता है x की पावर n का तो डायरेक्टली कर सकते हैं। देखिए differentiating both side with respect to x, हमने क्या किया, सबसे पहले d बाई डी एक्स लिख दिया इस तरफ भी और d बाई डी एक्स लिख दिया इस तरफ भी। अब क्या करना है, देखिए इस फंक्शन को ध्यान से देखिए आप, इस वाले फंक्शन को, इस फंक्शन में पहले पावर का करना है, फिर अंदर वाले माल का करना है, अंदर वाला जो मटेरियल है उसका करना है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो देखिए एवरीवन क्या कर रहा हूं, देखिए x की पावर n क्या होती है, x की पावर n का d बाई डी एक्स क्या करते हैं तो क्या आता है, n x n minus one. तो चलिए ये पावर को आगे की तरफ कुदाइए, ये आ गया टू, ये एज इट इज लिखा है x square plus y square, फिर ब्रैकेट बनाया। अब अंदर वाले को सॉल्व करेंगे, एक्स स्क्वायर को करूंगा टू एक्स प्लस लगाया और वाई स्क्वायर को करूंगा पहले टू वाई और फिर वाई का कर दूंगा d y upon d x, bracket को किया क्लोज इक्वल टू, यहां देखिए एक्स मल्टीप्लाई बाय वाई, तो एक्स को छोड़ा वाई का किया प्लस वाई को छोड़ा और एक्स का किया, तो एक्स का तो हो जाएगा वन स्टूडेंट्स, तो यहाँ आ जाएगा सेम टू सेम वाई, यहाँ एक्स एज इट इज है d y by d x. देखिए आर एच एस समझ में आया, एल एच एस देखिए स्टूडेंट्स, इस वाली टर्म को पहले इससे मल्टीप्लाई कर दो, फिर आप इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो। तो जब इसको इससे मल्टीप्लाई करूंगा तो two multiply by two x ये रहा, और ये वाली टर्म भी ऐसे कैसे रही। अब इस वाली टर्म को इस वाले से मल्टीप्लाई करूंगा तो टू मल्टीप्लाई बाय टू ये रहा, वाई भी ये रहा, और d y upon d x और ये वाली term x square plus y square रही स्टूडेंट्स। अब क्या करना है स्टूडेंट्स, अब हमें d y by d x वाली टर्म देखनी है कि किस में d y by d x आ रहा है। तो मैंने ध्यान से देखा कि इन दोनों टर्म्स के अंदर d y by d x आ रहा है, देखिए इन दोनों के अंदर, तो इसको ले आओ इधर की तरफ, और इस वाले में नहीं आ रहा है जिसके अंदर, इसको उस तरफ वापस दे दो। तो इसको मैं क्या करा, इस तरफ ले आया स्टूडेंट्स, देखिए ये आ गई, और इस वाली टर्म को अब मैं उधर लेकर चला जाऊंगा। तो देखिए ये y है, अजीब टाइप का बनाया है मैंने, ये y है, और ये वाली टर्म चली गई उधर की तरफ। तो ये देखिए आ गया y minus four x, x square plus y square, और ये वाली टर्म इसमें से मैंने d y by d x common ले लिया। तो d y by d x जैसे ही कॉमन लूंगा तो यहाँ क्या बचेगा, फोर वाई ब्रैकेट में x square plus y square minus, यहाँ से d y by d x common ले लिया तो क्या बचा, एक्स सिर्फ। अब d y by d x के मल्टीप्लाई में ही ये वाली टर्म, तो ऐसे कैसे आप इसके डिनोमिनेटर में भेज दो यहाँ पर इस जगह पर। अब देखिए स्टूडेंट्स, भेज दिए डिनोमिनेटर में, ये y है, ये मैंने गलती से x लिख दिया था, y है यहाँ पर, y minus four x, x square plus y square as it is term है, और ये वाली आ गई नीचे की तरफ, यहाँ y x square plus y square minus ये x है स्टूडेंट्स यहाँ पर, ये y लिखा हुआ है गलती से, यहाँ आएगा x, समझ पा रहे हैं। अब क्या करना है स्टूडेंट्स, अब हमें कुछ भी नहीं करना, अब इसको कैलकुलेशन करके सॉल्व करना है। फोर एक्स को पहले आप इससे मल्टीप्लाई कर दो, फिर आप इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो। तो देखिए स्टूडेंट्स, Y यहाँ पर एज इट इज रहा, माइनस का फोर एक्स जब एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई होगा तो फोर एक्स क्यूब आ जाएगा, माइनस प्लस माइनस आ जाएगा, फोर एक्स वाई स्क्वायर, ठीक है। अपॉन में देखिए स्टूडेंट्स, इसको इससे मल्टीप्लाई किया तो फोर वाई एक्स स्क्वायर और फोर वाई, तो जब मैं वाई स्क्वायर से करूंगा तो फोर वाई क्यूब आ जाएगा, माइनस का एक्स आ जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। इसकी तरफ ध्यान मत दीजिए, एक्स है यहाँ पर, ठीक है। अब ऊपर से भी माइनस कॉमन ले लिया और नीचे से भी माइनस कॉमन ले लिया। माइनस कॉमन लेने की रणनीति यह होती है कि अंदर के सारे साइन चेंज हो जाते हैं। अगर ऊपर से मैं माइनस कॉमन लूंगा तो क्या बचेगा, देखिए जो भी अंदर ये बचेगा यहाँ पर सबके साइन चेंज हो जाएंगे। Y प्लस का है तो माइनस का हो जाएगा और ये दोनों माइनस के तो यहाँ पर प्लस के हो जाएंगे। सेम टू सेम नीचे की तरफ से भी माइनस कॉमन लूंगा तो ये दोनों प्लस के हैं, दोनों माइनस के हो जाएंगे और ये माइनस का है तो ये प्लस का हो जाएगा। माइनस से माइनस कैंसिल कर देंगे और जो बचेगा वो हमारा रिक्वायर्ड आंसर होगा स्टूडेंट्स। समझ में आया आपके? चलिए हम देखते हैं हमारा next question, question number five. ये देखिए, ये भी बड़ा अच्छा क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, आप इन सबकी प्रैक्टिस कीजिएगा। अगर आप इनकी प्रैक्टिस नहीं करेंगे ना स्टूडेंट्स तो आपको ये क्वेश्चंस नहीं आएंगे, ठीक है। वैसे की होगी आपने, उम्मीद करता हूं। और आज के सॉल्यूशन देखने के बाद में भी जो क्वेश्चन आपको नहीं आए हैं, जिन पे आप अटके हैं, उनकी क्वेश्चन की प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा। Sine x y plus x upon y is equal to x square minus y, दोनों तरफ डिफ्रेंशिएटिंग करेंगे, लिखेंगे यहाँ पर। अब देखिए डी बाई डी एक्स लिख दिया पहले इस वाली टर्म के लिए और फिर इस वाली टर्म के लिए भी डी बाई डी एक्स लिख दिया स्टूडेंट्स। अब क्या किया, बांट दिया इसके साथ में डी बाई डी एक्स, फिर इसके साथ में डी बाई डी एक्स, फिर यहाँ एक्स स्क्वायर के साथ में डी बाई डी एक्स और यहाँ वाई के साथ में d by d x. Okay, अब करेंगे साइन एक्स वाई का differentiation. तो पहले स्टूडेंट्स करेंगे साइन का, क्या हो जाएगा कोस एक्स वाई, ठीक है। इसको एक पल के लिए एक्स मान लो आप, तो क्या हो गया कोस एक्स वाई। ये देखिए अब करूंगा एक्स वाई का, तो लगाइए ब्रैकेट, एक्स को छोड़ा वाई का किया प्लस वाई को छोड़ा एक्स का किया प्लस एक्स अपॉन वाई, तो स्टूडेंट्स you upon we लग जाएगा। नीचे की तरफ वाई स्क्वायर, वाई को छोड़ा एक्स का किया माइनस एक्स को छोड़ा वाई का किया, ठीक है, is equal to x square का करूंगा टू एक्स माइनस वाई का करूंगा d y upon d x. समझ में आया स्टूडेंट्स? नेक्स्ट देखिए अगली स्टेप है हमारे पास में ये वाली स्टेप। इस वाली टर्म को पहले इससे मल्टीप्लाई किया, फिर मैंने इसको मल्टीप्लाई किया, ठीक है स्टूडेंट्स। देखिए cos x y x d y by d x, cos x y x d y by d x, फिर इसको करूंगा इससे मल्टीप्लाई तो वाई कोस एक्स वाई और एक्स का differentiation डी एक्स किया मैंने, एक्स का differentiation किया तो ये तो वन हो गया, तो यहाँ सिर्फ वाई बचा है स्टूडेंट्स, तो वाई मल्टीप्लाई होगा इससे, तो यहाँ आएगा सिर्फ वाई कोस एक्स वाई।
प्लस देखिए यहाँ पर y, x का differentiation किया तो क्या हो गया वन, तो y डॉट वन, तो यहाँ सिर्फ y बच गया, माइनस x की जगह x है और dy by d x as it is, इन इस पूरे के नीचे है स्टूडेंट्स वाई स्क्वायर, ठीक है, is equal to two x minus d y upon d x. अब ऐसे मत कर लेना आप कि ये d y by d x की टर्म है इसको उधर ले जाऊं मैं, नहीं ऐसे नहीं कर सकते क्योंकि इसके नीचे वाई स्क्वायर भी है। अभी तक ये वाली सॉल्व नहीं हुई है टर्म, ये टर्म सिंगल नहीं है, ये इसके साथ में कंबाइंड है y के साथ में और नीचे की तरफ वाई स्क्वायर भी है, तो ऐसे नहीं लेकर जा सकते स्टूडेंट्स। तो क्या करेंगे स्टूडेंट्स, यहाँ भी वन लगाएंगे, यहाँ भी वन लगाएंगे और इसका एलसीएम लेंगे हम, समझ रहे हैं। तो देखिए क्या करूंगा मैं, वन वन और वाई स्क्वायर का एलसीएम लिया है स्टूडेंट्स। वन का वाई स्क्वायर में कितने टाइम्स जाएगा, वाई स्क्वायर टाइम्स जाएगा और वाई स्क्वायर को मल्टीप्लाई कर दो इस ऊपर वाले से, तो x as it is y square d y by d x cos x y plus इस वन का इसमें डिवाइड करो, वाई स्क्वायर टाइम्स गया और वाई स्क्वायर को मल्टीप्लाई कर दो इससे, y cube cos x y plus y square का वाई स्क्वायर में जाएगा वन टाइम्स, तो वन को मल्टीप्लाई कर दो इससे, तो क्या आएगा y minus x d y by d x is equal to two x minus d y by d x. इसको तो छेड़ना ही नहीं है, ये तो एज इट इज चल रहा है। अब देखिए ये वाली टर्म दिख रही होगी आपको, क्या किया है स्टूडेंट्स, सिंपल सा कि क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो आप इसको, इस वाई स्क्वायर को आप इधर मल्टीप्लाई कर सकते हो और इसके नीचे जो वन है आप उसको इधर मल्टीप्लाई कर सकते हो। क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहा हूं सिंपल, वाई स्क्वायर को इधर मल्टीप्लाई कर दिया राइट हैंड वाली टर्म से, तो वाई स्क्वायर इधर चला गया, two x y square minus y square d y by d x, और ये इधर की टर्म ऊपर वाली ऐसे कैसे बच गई स्टूडेंट्स, समझे। अब देखिए ये टर्म सिंगल हो चुकी है, d y by d x वाली टर्म भी सिंगल है, ये वाली d y by d x की टर्म सिंगल है और ये वाली d y by d x की टर्म सिंगल है। तीनों को एक साथ लिखो, इस वाली टर्म को उठाकर इस तरफ ले आओ, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये वाली तो लिखी हुई है ऑलरेडी, ये वाली भी ले लेंगे, देखिए minus x d y by d x, और मैंने क्या किया इस वाली टर्म को भी इधर लिया है, तो y square d y by d x हो गई students, equal to two x y square तो ऑलरेडी थी ही, ये वाली टर्म इधर थी इसको मैं लिया है इस तरफ, तो y cube cos x y और माइनस का वाई, देखिए प्लस का वाई था इधर आके माइनस का वाई हो गया। इसकी अगली टर्म देखिए स्टूडेंट्स, यहां से हम क्या करेंगे d y by d x को कॉमन ले लेंगे स्टूडेंट्स। चलिए लीजिए कॉमन, देखिए कॉमन लिया, ये टर्म बची इक्वल टू, इधर की टर्म तो कुछ छेड़नी नहीं है, एज इट इज रही। D y by d x के साथ में ये वाली टर्म मल्टीप्लाई हो रही है तो इधर आके डिवाइड में चली जाएगी, तो ये टर्म एज इट इज यहाँ उतर गई स्टूडेंट्स और नीचे की तरफ ये वाली टर्म आ गई, ठीक है एवरीवन। ऊपर की तरफ से मैंने क्या कॉमन लिया है, वाई कॉमन लिया है और नीचे की तरफ से कुछ भी मैंने कॉमन नहीं लिया है, एज इट इज है, और यही आपका रिक्वायर्ड आंसर है जो आपका दिया हुआ है स्टूडेंट्स, ठीक है। एक क्वेश्चन और देखिए नेक्स्ट। तो स्टूडेंट्स छोटे क्वेश्चंस तो आपको आ गए होंगे, बड़े क्वेश्चन की क्वेरी हम यहाँ पर क्लियर कर ही रहे हैं, प्रैक्टिस कीजिए बस, मैं तो यही कहूंगा आपसे।
X cube plus y cube equal to three a x y, दोनों तरफ डिफ्रेंशिएटिंग किया x cube plus y cube के साथ और थ्री ए एक्स वाई के साथ में। देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन है, एक्स क्यूब का differentiation किया फिर वाई क्यूब का differentiation किया, इक्वल टू, देखिए स्टूडेंट्स थ्री ए जो है ना ये क्या है, ये कांस्टेंट है तो ये बाहर आ जाएगा देखिए, और differentiation होगा सिर्फ और सिर्फ एक्स वाई का। कैसे करेंगे एक्स वाई का, ये वाला पहले समझा देता हूं। एक्स को छोड़ा वाई का किया, एक्स को छोड़ा वाई का किया, प्लस वाई को छोड़ा एक्स का किया, ठीक है। ये लेफ्ट हैंड देखिए, अब एक्स क्यूब का क्या करा मैंने, three x square plus y cube का करेंगे स्टूडेंट्स, तीन आगे कूद जाएगा तो थ्री वाई स्क्वायर डॉट अब वाई का कर दो d y by d x, समझे आप। अब इस थ्री वाई को मल्टीप्लाई करो पहले इससे फिर इससे। यहां देखिए एक्स का differentiation क्या हो गया स्टूडेंट्स, वन हो गया, ठीक है, तो वाई अकेला रह गया यहाँ पर। तो जब वाई अकेला रह गया तो थ्री ए से मल्टीप्लाई होगा तो थ्री ए वाई, और थ्री ए जब इससे मल्टीप्लाई होगा तो three a x d y by d x, ये टर्म एज इट इज रहेगी। अब मैंने ये देखा कि ये d y by d x और ये d y by d x दोनों सेम सेम है, तो सेम सेम का मतलब दोनों में d y by d x आ रहा है, सेम का मतलब कुछ और मत समझ लेना आप, ठीक है। तो आप क्या करो, इन दोनों टर्म्स को सेम करो, मतलब एक तरफ करो, इसको आप इधर ले जाओ और जो ये बची हुई है इसको आप इधर ले आओ। तो मैं इसको इधर ले गया देखिए, और ये वाली टर्म को मैं इधर भेज दिया, ये रही। अब क्या करूंगा, इन दोनों में से मैं d y by d x common लूंगा, तो क्या बचेगा, three y square minus three a x, समझे, equal to three a y minus three x square. समझ में आया स्टूडेंट्स। अब क्या करूंगा, d y by d x अकेला करने के लिए, क्योंकि ये वाली टर्म मल्टीप्लाई हो रही है तो यहां जाके डिनोमिनेटर में चली जाएगी। देखिए ये आगे डिनोमिनेटर में, ऊपर से भी तीन कॉमन ले लो, नीचे से भी तीन कॉमन ले लो। जैसे ही तीन कॉमन लेंगे थ्री तो कट जाएगा, बचेगा ऊपर a y minus x square, नीचे बचेगा y square minus a x, ठीक है। This is our required answer, ठीक है स्टूडेंट्स। सेवंथ क्वेश्चन बड़ा ही इजी सा है, देखिए वापस से, x y plus y square equal to tan x plus y, differentiating both side with respect to x, इधर की तरफ भी डिफरेंशिएटिंग किया, इधर की तरफ भी डिफरेंशिएटिंग किया, फिर अलग अलग किया, एक्स वाई का अलग, वाई स्क्वायर का अलग, टेन एक्स का अलग, वाई का अलग, ठीक है। एक्स वाई का करेंगे, एक्स को छोड़ा वाई का किया, एक्स को छोड़ा वाई का किया, प्लस वाई को छोड़ा एक्स का किया, प्लस वाई स्क्वायर का क्या करते हैं स्टूडेंट्स, पहले पावर का कर दो टू वाई और वाई का कर दो d y by d x, equal to tan x का होता है सेक स्क्वायर एक्स और डी वाई का होता है d y by d x, ठीक है। एक टर्म तो ये रही d y by d x की, एक टर्म ये रही और एक टर्म ये रही, तीनों को एक जगह करो, एक ये वाली और ये वाली तो एक जगह है ही, इसको भी उठा के इधर ले आओ, और जिसके अंदर d y by d x नहीं है ना, देखिए इस टर्म को ध्यान से, एक्स का differentiation एक्स के रेस्पेक्ट में, अब एक्स का differentiation तो क्या होता है, वन होता है, तो क्या बचा, सिर्फ वाई बचा, तो वाई को उधर ले जाओ स्टूडेंट्स, और वन टू और थ्री तीनों टर्म्स को एक तरफ लिया है, देखिए ये आ गई, और सेक स्क्वायर एक्स तो पहले से था ही, इस वाई को मैं उधर ले गया तो हो गया sec square x minus y. अब यहां से आप d y by d x common ले लो, तो ब्रैकेट में देखिए x plus two y minus one, कॉमन लेते ये बन गया और यहाँ बना सेक स्क्वायर माइनस वाई। ये टर्म इससे मल्टीप्लाई हो रही है, इसको इसके डिनोमिनेटर में ले जाओ तो d y by d x equal to sec square x minus y divide by x plus two y minus one. This is your required answer. लिख लीजिएगा स्टूडेंट्स पॉज करके वीडियो को पीछे लिख के। तो ये सात क्वेश्चन हमने आपको करवाए थे जो जिनका सॉल्यूशन मैं आपको बता चुका हूं स्टूडेंट्स। यस, तो एवरीवन आपने देखे सॉल्यूशंस, आपको समझ में भी आया है। और स्टूडेंट्स जो भी आपने प्रैक्टिस करी थी, मुझे लगता है कि अब वो प्रैक्टिस के अंदर अगर आपने कोई गलती करी होगी तो आपके समझ में आ गई होगी जितने भी सॉल्यूशंस मैंने आपको दिखाए स्टूडेंट्स। तो आप इन क्वेश्चंस को दोबारा कीजिए स्टूडेंट्स। जो क्वेश्चंस मैंने पिछले वाले लेक्चर में आपसे करवाए थे तो वो भी क्वेश्चंस की आप दोबारा से प्रैक्टिस कीजिए स्टूडेंट्स। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर और एक नया टॉपिक लेकर differentiation का। आज के लिए ऑल द बेस्ट।